सो, हमारे यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ख़ास होने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। जो भी टेक्नीशियन बिल्कुल फ्रेशर्स हैं और अगर वो नहीं जानते हैं कि चार्जिंग एरर क्या होता है, बैटरी एरर क्या होता है, कोई बहुत सारे और इवन फ्रेशर ही नहीं, बहुत सारे टेक्नीशियन ऐसे हैं जो इस फील्ड में काफ़ी सालों से काम कर रहे हैं, आठ दस सालों से, और कॉम्बो का काम कर रहे हैं और किसी भी यूट्यूब के वीडियो को देखकर जंपर मार के या आईसी रिवॉल्व करके भी लगा रहे हैं और डुअल डेकर तक बना रहे हैं, फिर भी चार्जिंग लोगों को नहीं समझते, फिर भी बैटरी के एरर को नहीं समझते हैं। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं आने वाले चार्जिंग और बैटरी के एरर के बहुत सारे फ़ोटोज़ आपको बताने वाला हूं, जिससे आपको थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाएगा कि अगर आपके पास ये ऐसा फ़ोन आता है तो इसमें आपको चार्जिंग पे काम करना है या बैटरी पर। आपने देखा होगा इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से एक ओप्पो के फ़ोन में चार्जिंग एरर के टाइम पे एक टेक्नीशियन ने बैटरी एरर का काम करके उस फ़ोन की हालत ख़राब कर दी थी। और यही मार्केट में हो रहा है, विदाउट ट्रेनिंग विदाउट नॉलेज के लोग काम कर रहे हैं और यही रीज़न है कि काम Success नहीं हो रहा है और नाम ख़राब हो रहा है। सो आइए इसको चेक करते हैं कि क्या हम इस वीडियो से सीख सकते हैं, और इस वीडियो को लाइक और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने फेसबुक चैनल पर इसको शेयर कर देना दोस्तों, क्योंकि आपके थ्रू किसी भाई का भला हो जाएगा, आपके थ्रू किसी टेक्नीशियन का भला हो जाएगा, जैसे कि मैं आपको अभी आपका भला कर रहा हूँ। रही बात दूसरी कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि चैनल में आपको जो नॉलेज दे दे रहा हूँ और जो पूरे प्रीवियस जितने भी वीडियो हैं उसका भी, भी आपको जो नॉलेज मिल रहा है वो भी काफ़ी हद तक एक अभी तक की यूट्यूब चैनलों की हिस्ट्री में काफ़ी अलग है। एक पेड कंटेंट दिया जा रहा है। ये सारे कंटेंट जो मैं आपको यूट्यूब में फ्री में दे रहा हूँ, बहुत सारे इंस्टीट्यूट अपने क्लासेस में देने का दावा करते हैं। अगर मैं बात करूं दोस्तों, आइए आपके फ़ोन में जब भी, भी आप चार्जर लगाते हैं तो दो तरह के एरर्स मिलते हैं, या तो हम चार्जिंग एरर की बात करें या तो हम बात करें बैटरी एरर। अब आपको कैसा पता चलेगा कौन सा एरर क्या है, आइए पहले हम बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कुछ फ़ोटो दिखाता हूँ। कभी भी अगर हम जब भी, भी फ़ोनों को आ, देखें और चार्जर लगाएं, उसके बाद में अगर हम एरर की बात करें, अगर हमको एरर इस तरह का मिल रहा है, अगर यहाँ पर ध्यान दीजिए ओप्पो के फ़ोनों में या हमारे ओप्पो रियलमी के फ़ोनों में इस तरह का हमें एरर मिल रहा है, आप इसको स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें। और यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, चार्जर एरर। पर चार्जर एरर लिखे होने के बाद भी अगर मैं आपसे बोलूँ कि ये एरर चार्जर का नहीं है, चार्जर एरर लिखे होने के बाद भी अगर मैं आपसे बोलूँ ये एरर चार्जर का नहीं है और ये एरर बैटरी का एरर है, इसको हम बैट आईडी या बीएसआई का एरर कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर आप नोटिस करो, यहाँ पर आपको डायरेक्ट मेंशन किया हुआ है आप ये चीज़ नोटिस करो, यहाँ पर आपको मेंशन किया हुआ है battery contact errors. So battery contact error है, मतलब दोस्तों ये एरर चार्जर का ना होके ये एरर आपकी बीएसआई का एरर होता है, जिसको बैटरी स्टेटस इंडिकेटर मतलब बैट आईडी, हमारी आईडी ऑक्सिलरी आईडी को हम एरर मानते हैं। सो, अगर कभी आपके पास ये एरर आए तभी आपको इस टाइम पे अपनी बैटरी को भी चेक करना है, साथ में अपने बैटरी कनेक्टर की बैट आईडी की लाइन को चेक करना है। इसमें आपको टेम्परेचर की लाइन को चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये टेम्परेचर से रिलेटेड नहीं है। अब इसमें अगर मैं दूसरी एरर की बात करूं दोस्तों, सो यहाँ पर आप देखिए ये भी आपको ओप्पो वीवो के फ़ोनों में ज़्यादातर ये आपको ऐसा इस तरह का वीवो के फ़ोन में देखने को मिलेगा। और आप नोटिस करो दोस्तों यहाँ पर वीवो के फ़ोन में यहाँ पर लिखा हुआ है अनेबल टू चार्ज। तो दोस्तों यहाँ पर भी unable to charge, unable to charge का मतलब ये है कि फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा है, बट इसका क्या, हम ये नहीं कहेंगे कि ये एक चार्जिंग एरर है। अगर ये एरर भी आपको आए तो ये चार्जिंग एरर नहीं माना जाएगा, ये माना जाएगा ये बैटरी एरर। ध्यान देना, ये एरर भी एक बैटरी से रिलेटेड एरर है, मतलब यहाँ पर भी आपको आईडी की लाइन ही चेक करनी है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है चेक द बैटरी और कॉन्टैक्ट, मतलब हो सकता है कि आपकी बैटरी ख़राब हो गई हो, हो सकता है कि बैटरी के बीएमएस सर्किट में कोई प्रॉब्लम हो, या हो सकता है कि आपके फ़ोन के पीसीबी के जो आईडी लाइन है उस पर आपका लाइन ओपन हो गया हो या लाइन लीकेज हो गया हो, जो रजिस्टर लगे हैं वो पानी में जाने के कारण सड़ गए हो या उनकी वैल्यू खो दी हो, या फिर आप सील निकालते समय वो आपने टिप्स निकाल दिए हो, या आपकी आईसी ट्रांसोल्ड हो गई हो, जो आपको इस तरह के यहाँ पर फॉल्ट बना दे रही है। ठीक है, तो अगर मैं इसकी भी बात करूंगा तो ये भी एक बैटरी का एरर है। अब अगर इसके बाद मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पर, और अब अगर मैं इसके बाद बात करूं, देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पर जो एरर आपको शो हो रहा है ये है error please plug out charger. आप नोटिस करो जब भी, भी अगर आपको ये एरर शो हो जिसमें इस तरह का आपको सिंबल बना हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है error please plug out charger, मतलब आप यहाँ पर नोटिस करो यहाँ पर बैटरी की बात नहीं की गई है और ना ही टेम्परेचर। सो इसका मतलब ये जो एरर है ये एक चार्जिंग का एरर है और आपने चार्जिंग से रिलेटेड चीज़ों को चेक करना है। दोस्तों आप ध्यान रखिएगा जब आप Asia Telecom ज्वाइन करेंगे तो मैं आपको 15 से 20 ऐसे चार्जिंग पॉइंट बताऊंगा जहां पर आपको अपनी लाइनें चेक करनी है जीआर और वोल्टेज के साथ, और उसी लाइन और जीआर के हिसाब से आपका ये एरर 102% बनेगा, इस बात की गारंटी देता हूँ। सो, ये एक चार्जिंग का एरर है दोस्तों, यहाँ पर आपने चार्जिंग की लाइन चेक करनी है। अब नोटिस करो यहाँ पर एक और एक कीपैड में एरर दिख रहा है, यहाँ पर भी लिखा है चार्जिंग एरर। सो दोस्तों ये भी एक चार्जिंग से रिलेटेड एरर है, यहाँ पर भी आपको बीएसआई की लाइन चेक नहीं करनी है। अगर इसके अंदर बीएसआई वैसे होता भी नहीं है फिर भी आपको इस लाइनों को चेक नहीं करना है। अगर अब और भी मैं आपको बहुत सारे एरर्स यहाँ पर दिखाने वाला हूँ दोस्तों, तो थोड़ा बने रहिए वीडियो में और देखते रहिए। यहाँ पर आप नोटिस करिए। अब इसके बाद जो एरर मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो है शटडाउन एरर। जब भी, भी आप देखें, नोटिस करें, अगर आपके मैसेज, आपके पास एक मैसेज आता है जिसमें शटडाउन लिखा हुआ है, बट यहाँ पर शटडाउन में देखने की बात यह है कि यहाँ पर लिखा हुआ है टेम्परेचर। आप नोटिस करो, यहाँ पर लिखा हुआ है टेम्परेचर, मतलब उन्होंने टेम्परेचर को यहाँ पर too low, temperature low. So आप देखिए तो इसका मतलब आपके फ़ोन में ये जो एरर है ये बीएसआई की रिलेटेड नहीं है, ये एरर दो लाइनों से हो सकती है। पहला, या तो आपकी बी टाइम की लाइन, जिसको हम बैट ऑन की लाइन बोलते हैं, बैट ऑन, ठीक है, और दूसरा ये थर्मिस्टर की वजह से हो सकता है जो हमारे बोर्ड में लगे होते हैं, और उन थर्मिस्टर की वैल्यू खो देना या उन पर वोल्टेज ना आना या उनका लाइन हमारे CPU से कट हो जाना, इस वजह से इसकी वजह बन सकता है। या हमारी बैटरी टेम्परेचर में हमारे जो फ्यूल गेज सर्किट होता है उस सर्किट में खराबी आ जाना, या इस टेम्परेचर सर्किट से रिलेटेड हमारा कोई भी कंपोनेंट ओपन हो जाना, तो ये हमारे को एरर दे सकता है। दोस्तों अब इसके बाद अगर मैं एरर की बात करूंगा, एक यहाँ पर देखिए बैटरी एरर, ये तो साफ तौर पे दिखाई दे रहा है, एक्सक्लेमेशन चिन्ह मिलता है। अगर आपको बैटरी एरर इस तरह से मिलता है तो ये भी आपको समझना है कि एक बीएसआई, एक बैट आईडी का एरर है। यहाँ पे आपको चार्जिंग की लाइन चेक नहीं करनी है, ये सिर्फ बैटरी के कॉन्टैक्ट पॉइंट से खत्म हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखिए, आप सीधे तौर पे देखेंगे कीपैड में बैटरी एरर दिखाई दे रहा है। मैं इस पर एक, एक दूसरा एक वीडियो बनाऊंगा कि अगर ऐसे कीपैड के फ़ोन आज भी आप बना रहे हैं, कोई दुकानदार अगर अभी भी भाई बना रहा है और इस तरह के बैटरी एरर को ख़त्म करना चाहता है, तो इसका एक बाईपास सोल्यूशन मैं आपको एक वीडियो में ज़रूर लेकर आऊँगा। उस सोल्यूशन को देखने के लिए हो सकता है वो वीडियो 2-3 दिन के अंदर ही आपको लॉन्च मिल जाए, लॉन्च हो जाए। तो इसलिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखना ताकि भविष्य में आपको अपडेट मिलते रहे और एक पेड कंटेंट, एक बड़े इंस्टीट्यूट के पेड कंटेंट का अपडेट आपको फ्री में मिलता रहे, ताकि आप भविष्य में आपको लगे कि हाँ भाई मुझे जाना होगा नेक्स्ट, तो मैं Asia Telecom को ज्वाइन कर सकता हूँ। तो ये भी बैटरी एरर है। दोस्तों सैमसंग के मोबाइल में आप देखिए चार्जिंग स्टॉप का एरर, तो यहाँ पे देखिए your phone temperature is too low, तो ये भी एक बी टाइम का एरर है। अब बात करते हैं सैमसंग में बी टाइम की लाइन होती है क्या। तो दोस्तों सैमसंग के मोबाइलों में टेम्परेचर की लाइनें थर्मिस्टर की वजह से होती हैं, तो ये यहाँ पर थर्मिस्टर का एरर है, क्योंकि अभी सैमसंग की सैमसंग की बात करेंगे तो बैट थर्म की लाइन उन्होंने बैटरी कनेक्टर से हटा दी है। अब वहाँ पर उन्होंने टेम्परेचर के लिए थर्मिस्टर का सर्किट यूज़ किया है जो अलग अलग सेक्शंस में यूज़ किए गए हैं, तो ये भी थर्मिस्टर की वजह से है। अब दोस्तों और नोटिस कीजिएगा, यहाँ पर देखिए ये भी सैमसंग है। अब नो, यहाँ पर जो आपको मिल रहा है एक थर्मिस्टर की एक एक्सक्लेमेशन चिन्ह मिल रहा है, क्योंकि ये टेम्परेचर का नहीं है, ये एक वाटर इंडिकेशन है। आप नोटिस करो एक वाटर बना हुआ है, तो ये वाटर इंडिकेशन है सैमसंग के कुछ मॉडल्स में आ रहा है, जहां चार्जिंग के नीचे एक वाटर सेंस रजिस्टर लगाया है कि अगर वो रजिस्टर ख़राब हो जाता है तो CPU को CPU को लगता है कि आपके फ़ोन में पानी चला गया है और वो अपनी सप्लाई को ऑफ कर देता है। आपको सिर्फ इसको क्लीन करके वो रजिस्टर को सही करना है, उसकी सप्लाई को सही करना है, या रजिस्टर को चेंज करना है, या उसकी लाइन को आपको बनाना है, तो ये आपका बहुत ईजिली क्लियर होता है। ये भी बहुत अच्छे से आपको हम समझाते हैं। अगला पॉइंट अगर हम बात करें दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये जब भी, भी आप अपने ओप्पो के फ़ोनों में आप इस तरह का एरर देखते हैं और या चार्जिंग या शाओमी के फ़ोनों में इस तरह का एरर देखते हैं, तो आप नोटिस करो ना ये बैटरी एरर है, ना ये ना ये बैटरी का एरर है, ना ये टेम्परेचर का एरर है। तो दोस्तों जब ये बैटरी का एरर नहीं है और ये टेम्परेचर का एरर नहीं है, तो इसका मतलब ये एरर किसका है? तो ये एरर चार्जिंग का एरर है। इसको हम चार्जिंग का एरर कहते हैं। और ये चार्जिंग की बहुत सारी लाइन, जैसे मैंने बताया 15 से 20 लाइनें ऐसी होती हैं जिसको मुझे समझाना बहुत ज़्यादा ही चार्जिंग की सेक्शन में, सो जिसके अंदर हम लो बैटरी या बैटरी सेंस ना करना या बैटरी सेंसिंग की लाइन भी बहुत ज़्यादा होती है और वो लाइन भी ओपन हो जाने की वजह से, कट जाने की वजह से हमारी बैटरी इस तरह से लो दिखाती है। और नोटिस करो दोस्तों, यहाँ पे आप देखिए, आप खुद बताइए कि एरर किसका है। यहाँ पर ये बैटरी एरर लिखा हुआ है। ये फ़ोटोज़ मैंने कुछ कंप्यूटर से ही निकाले हैं, गूगल से या और इमेजेस निकाले हैं। तो ये बैटरी जो एरर है ये हमारे फ़ोनों के BSI और बी बैट आईडी की लाइनों का एरर है। यहाँ पर आपको चार्जिंग सेंस या चार्जिंग की लाइनों से जुड़ी हुई सप्लाईयों को चेक नहीं करना है। यहाँ पर आपको बैटरी कनेक्टर चेक करना है, बैटरी चेक करना है और बैटरी कनेक्टर को रिसोल्ड या चेंज करके आपको बैट आईडी की लाइनों को प्रॉपर चेक करना है। और अगर मीडियाटेक का सर्किट है तो प्रॉपर वोल्टेज चेक करना है और क्वालकॉम का सर्किट है तो भी आपको उसकी लाइनों को चेक करना है। अगर वी कोई रेफरेंस वोल्टेज दिए हुए हैं तो वो लाइनों को भी आपको देखना है। अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए ओप्पो A15 जैसे यहाँ पे मॉडल भी बताया गया है और यहाँ पर एक चार्जिंग का सिंबल बनकर आया है और यहाँ पर एक चार्जिंग का लोगो बनकर आया है। तो ये जो एरर है ये भी BSI का एरर नहीं है, बैट आईडी का एरर नहीं है, टेम्परेचर का एरर नहीं है, ये एरर भी आपका चार्जिंग का एरर है। और जब भी, भी हम इस एरर पर काम करते हैं तो हम बैटरी के BSI या बैट आईडी की लाइनों को चेक करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही हमें टेम्परेचर की लाइन को चेक करने की ज़रूरत है। यहाँ पर हमको चार्जिंग सेंस की लाइन, वो जो भी है चार्जिंग से रिलेटेड लाइनों को चेक करना पड़ता है। देखिए दोस्तों, जो चाइनीज़ फ़ोन होते हैं उसमें बैटरी ओवर टेम्परेचर इस तरह से पावर ऑफ शट डाउन का मैसेज आता है। सो अगर ये सैमसंग होता, जैसे कि मैंने बोला, तो सैमसंग में आपको कनेक्टर पर बैट आईडी और बैट थर्म की लाइन नहीं मिलेगी। पर अगर अब हम बात करें चाइनीज़ फ़ोन में आपको ये बैट थर्म की लाइन मिलेगी। तो यहाँ पर आपको बैटरी कनेक्टर चेक करना है, बैटरी चेक करना है, क्योंकि बैटरी के बीएमएस सर्किट में भी आपको थर्मिस्टर देखने को मिलते हैं और उधर भी आपका थर्मिस्टर का ये फॉल्ट बन सकता है। साथ में बैटरी कनेक्टर को रिसोल्ड और चेंज करना है, उसे प्रॉपर जीआर उठाना है और प्रॉपर वोल्टेज चेक करना है, तब जाके आप ये थर्मिस्टर को बनाएंगे और फ्यूल गेज आईसी पर यहाँ पे काम करना पड़ेगा। दोस्तों कीपैड के मोबाइल में अक्सर ये वो आप देखा charging pause voltage too high, so ये भी आपका charging pause voltage too high हो रहा है। सो ये भी चार्जिंग से रिलेटेड आपका एरर है, इससे आपको बैटरी से कोई लेना देना नहीं है। और दोस्तों सैमसंग में अगर इस तरह का डब्बा, एक ऐसा डब्बा बन के आ रहा है तो इसका मतलब ये एक सैमसंग के फ़ोनों के पुराने मॉडल्स हैं, क्योंकि अभी के फ़ोनों में सैमसंग में इस तरह का डब्बा बन के नहीं आ रहा है। मतलब सैमसंग में जहां इन्होंने अपने आप को बैट आईडी की लाइन दी हुई है, सो ये बैट आईडी की लाइन को आपको इसको बनाना है। यहाँ पर देखिए unable to charge, so notice करो लिखा है unable to charge your device, make sure that you are Samsung और बैटरी। अच्छा नोटिस करो यहाँ कहीं पर भी टेम्परेचर नहीं लिखा है। दोस्तों यहाँ पर भी अनेबल टू चार्ज का मैसेज आ रहा है। अनेबल टू चार्ज का मतलब ये होता है कि आपका जो चार्जर है वो आपकी, और या तो आपका जो बैटरी है वो आपके फ़ोन को सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो रीज़न ये हो सकता है कि आपका चार्जर आप जो लगा रहे हो वो ख़राब हो, या डुप्लीकेट हो, या आपकी केबल ख़राब हो, या आपकी बैटरी ख़राब हो, या आपके कनेक्टर आपको पॉइंट को टच नहीं कर रहे हैं, या तो अब आपके जो चार्जिंग को बैटरी को सेंस करती है लाइन बैट आईडी और वो ओपन हो गई हो, तब जाके अनेबल टू चार्ज आता है। और अनेबल टू चार्ज में यहाँ पर हम बैटरी की बात करेंगे। ये बैट आईडी की लाइन है, ये पुराने सर्किटों को में आता था, अभी के लेटेस्ट सैमसंग ने A fifty, A series, M series में ये नहीं देखने को मिलेगा, एफ सीरीज़ में। सो आप देखिए यहाँ पर बैटरी का यूज़ किया गया है, वर्ड आप नोटिस करो तो यहाँ पर बैटरी का वर्ड यूज़ किया गया है, और बैटरी का वर्ड का मतलब यही होता है कि ये बैटरी को सेंस नहीं कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर देखो जियो के फ़ोनों में भी आपको एक एरर देखने को मिलता है, जिसमें आपको इसमें भी टेम्परेचर का एरर मिलता है और बैटरी परसेंटेज यहाँ पे स्टक हो जाती है। नोटिस करो अब ये 50% पे स्टक हो जाती है और यही जो एरर है यह Xiaomi के सेटों में भी देखने को मिल रहा है, Oppo Realme के सेटों में देखने को मिल रहा है। सो ये जो एरर है यहाँ पर भी हमको लाइन पे काम करना पड़ता है। ये हमारी बैटरी से जो रिलेटेड एरर है, इसको हम BSI या बैट आईडी का एरर कहते हैं और आपको इस एरर पे काम करना पड़ेगा और इस एरर का नॉलेज उठाना पड़ेगा, क्योंकि किसी भी यूट्यूब वीडियो से देखकर आप दिन प्रतिदिन एक फ़ोन तो बना लोगे पर चार फ़ोन लौटाओगे, चार फ़ोन लौटा के ही दोगे। तो दोस्तों मैं आपको ये प्रमोशन नहीं कर रहा कि आप Asia Telecom को ज्वाइन करो, पर मैं आपको इंकरेज ज़रूर कर रहा हूँ कि आप इंस्टीट्यूट को प्रॉपर ट्रेनिंग लेकर, प्रॉपर ट्रेनिंग का हिस्सा बनिए इंस्टीट्यूट का, और एक अच्छी ट्रेनिंग का हिस्सा बनिए, एक अच्छे काबिल टीचर के अंडर में पढ़िए। कि आप देखिए रोड छाप टीचर या किसी भी टीचरों के अंडर में पढ़ने के अपना तो पैसा बर्बाद करने का ही मतलब होता है। आप तो सही तरीके से जो डेडिकेशन हो, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाएं आपके प्रति, और आपके प्रति वो आपको ये विश्वास दिलाएं कि आप सीख से आएंगे। आपके प्रति आपको ये ना बोलें कि पाँच साल बीस साल मुझे लगा तो आप भी पाँच साल बीस साल लगाएं, ना ही आप ये बोलें आपसे कि भाई आपको पाँच दो साल लग जाएंगे, एक साल लग जाएंगे। देखो मोबाइल रिपेयरिंग ऐसा नहीं है कि एक साल दो साल का काम है। मोबाइल रिपेयरिंग में अगर सही नॉलेज सही समय पर और सही बंदे को दिया जाए तो मोबाइल रिपेयरिंग आप तीन महीने के अंदर काफ़ी हद तक अपने आप को कवर कर सकते हैं। एक महीने की ट्रेनिंग लेकर, और उस तीन महीने के अंदर आप अपने आप को इतना अच्छा एक टेक्नीशियन बना के एक अपने अंदर उभार आएगा कि आपको खुद पता चलेगा कि आप पिछले दस सालों में आप कुछ भी नहीं कर रहे थे और आने वाले सालों में अब आप बहुत कुछ करने वाले हैं। सो ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच. इस वीडियो में अगर आपको नॉलेज अच्छी लगी हो तो बताएगा जरूर, और वीडियो खास है सो ये भी लिखकर जरूर कमेंट करें, कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.